और बड़ी खबर अपने दर्शुकों तक हम पहुंचा है, तीसरे टर्म में आक्शन में दिखाई दे रहे हैं प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी, किसानों के हित में पहले दिन ही उन्होंने बड़ा फैसला लिया, किसान सम्मान निधी की 17 गिस्त जारी करके 20,000 करोड रुप पहले से चली आ रही थी, लेकिन ये पैसा पैसा पैंडिंग था और प्रधान मंत्री ने जैसे ही कारभार समाला, जो पैसा किसानों के खाते में जाना चाहिए था, और रुका हुआ था, अब जो है, उसको सबसे पहले क्लियर किया है, जिससे कि देश के करीबन 9.5 करोड किसानों को सीधे तौरपस का फाइदा मिलेगा, और ये दिखाता है कि सरकार की प्राट्समिक्ताय क्या है, क्योंकि जब चुनाव हुए भी नहीं थे, उससे पहले ही प्रधान मंत्री नरिन बोधी ने जब अपने सांसदों के साथ तकी थी, तो उस दौरान साफ तोर पर कहा था कि सौ दिनों का आप एजेंडा अपना प्लान तैयार करिये, और जैसे ही उस सरकार में वापस आए हैं, उस प्लान पर काम करना शुरू कर दिया है, जी. बिल्कुल वो रन्नीती पहले ही बन चुकी है, और अब जैसे जैसे मंत्राले भी दे दिये जाएंगे, सौ दिन का काम भी शुरू हो जाएगा, ठीक है, आब देखें, मोधी 3.0 की हम बात कर रहे हैं, तमाम शेहरों की हमने बात कर ली, अब जरा बड़े फैसले, बड़े बात कर लेते हैं, यहाँ पर कौन-कौन से बड़े फैसले होंगे, एक देश, एक चुनाव 2019 में जिसका जिकर किया था, सितंबर 2023 में कमिटी भी इसे लेकर बना दी गई, मार्च 2024 में राश्चुपती को इसे रिलेटेड रिपोर्ट सौपी गई, चुनावी घोशना पत्र अब यहाँ पर UNSC में स्थाई सदस्यता विदेशनीती मजबूत करने पर जोर देंगे, UNSC में स्थाई सदस्यता का लक्ष है, चीन के अडंगे की काट, लेकिन यहाँ निकालनी होगी, यह तब ही संभव हो पाएगा, अब आयुश्मान भारत का विस्तार, आयुश्मान यो से पहले ही मीटिंग हो चुकी है, जिसका जिकर अभी शेग भी कर रहे थे, यह तैह हो गया है, क्योंकि प्रधान मंत्री पहले से ऐसा करते रहे हैं, कि सरकार में आते ही, संभालते ही अपने मंत्राले, सौ दिन का लेखा जोखा पूरा तयार कर लिया जाए. प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जब भी कभी सरकार में आये जाए, 2014 देखे, 2019, देखे, किसी के बारे में अगर राय बनानी हो, तो उसके पीछे के कारिकाल को जब आप देखते हैं, तो साप दिखता है कि वो अपना हर काम प्लांड वे में करते हैं, यानि वो पहले प्ल और उन्होंने पहले ही कह दिया है कि सौ दिन का वो एजेंडे पे काम कर रहा है, सौ दिन का एजेंडा उन्होंने अपने सारे मंत्रियों को भी अल्मोस्ट बोला हुआ है, सौ दिन के एजेंडे में जैसा आपने जिक्र किया है, वन नेशन, वन इलेक्षन, इसके अलावा आयुश्मान योजना का विस्तार इसके अलावा UCC का विस्तारी करन की UCC एक राजी में लागू हो चुका है गोवा में लागू है असन सरकार ने उसे डाप्ट कर लिया है गुजनात सरकार ने पहले ही घोशना कर दी है UCC के लिए तो अब इन चार-पांच राज्यों में अल होगी लेकिंस भी जो होगा वह पोर्टफोलियो बनेगा कि पोर्टफोलियों में किसके पास क्या जाता है और उसके बाद उसी के सबसमांदtal की के साब से Online का एंजेंडा तैार करे आउसे अगली कांट को हो तो हो सकता है कि जो अगला बुद्धवार है उस दिन भी कैमिनेट की बैठक हो। इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी डियूज आपको रखे आगे